इसलाम लेकुम फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ बहुत हल्की फुलकी इफ्तारी की रेसिपे शेयर कर रही हूँ अगर आप रोज रोज इफ्तारी में ओयली और मसालेदार चीज़े खाखा कर ठक गए हो तो इसे जरूर ट्राय करना और यह नाच्टा एक दम लाइट से है ज सबसे पहले हम ले लेंगे एक कप चावल बड़े कप से लिव मेने चावल इसे अच्छी तरह से वाश करने के बाद तीन से चार घंटे के लिए पानी में भीगो कर रख देंगे या आप ओवर नाइट भीगा कर रख सकते हैं कि इसका पानी निकाल लेंगे और चावल को एक जार में डालकर बारिक पीस लेंगे तो एक साथ पुरा चावल नहीं डाला है आधा आधा पीस नहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे बारिक पीस लेंगे तो यह रेखिए पीस रुका है यह अब मैंने ल तो यह देखिए पीस चुका है बहुती स्मूथ से बेटर तयार हुआ है इसी तरह से हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे पीस कर अब हम ले लेंगे एक कप हरे मटर इसे ग्राइंडर में दरदर से पीस लेंगे अब हम इसमें एक बारी कटा प्याज एक बारी कटा टामाटर एक मुठी हरा धनिया और तीन से चार बारी कटी हरी मिर्चिया दस से बारा कड़ी पत्ते इन सारी सबजियों को हम अच्छी तरह से बारी काट कर डाल देंगे इसके अलावा आप अपने परसंद की कोई भी सबजी डाल सकती है हाफ टी स्पून चिली फ्रेक्स डाल देंगे और पॉन कप दही डाल देंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और कवर करके पाच से दस मिंट के लिए रख देंगे तो देखिए सबजी डालने के बाद इसकी कंसिस्टेंस से चेक कर लेते हैं तो यह बहुत अच्छा बैटर तयार हुआ इसमें पानी दालने के जरूरत नहीं है अब हम इसमें नमक डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाले इसमें आधा चमचा बेकिंग पाउडर दालेंगे और इसी के ऊपर एक चमचा पानी डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे इसमें छोटे-छोटे बबल्स दिखाई देंगे तो बैटर हमारा बहुत अच्छी तरह रेडी हो चुका है तो अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे और इसे अल्का सा ऑल से करेंगे तो गैस का फ्लेम लो रखनाए लो रखना है दो बड़े suits यह च्पर बेटर डालेंगे और इस तरह से हलका हलका फेलाते हुए इसे गोल शेप देदेंगे तो ज्यादा पतला नहीं पहलाना है इसे थोड़ा मोटा ही रखना है अब हम इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिन्ट के लिए पकने रख देंगे दूसरी तरफ अपे पैन ले लेंगे हम इसे अच्छी तरह ग्रीस कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा बैटर डाल देंगे ऋपर से हम अब हम कर लिए खात देंगे अब इसे फिल्प कर देंगे तो यह देखे कितनी आच्छी तरह से से छुका है अब दूसरे साइड से से भी हम् simplesmente के लिए कवर करके सेकने देंगे कि देखिए ची तर्फ से शेक चुका है जो में पुरी कि इसेえて चुछ जार निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी सारे पराठे सेक लेंगे हो जो आप अगले हैं आप को भी रखे कि हमें दो थीन मिन्ट हो चुकर है इसे भी पलट देते हैं तो यूदे किमड़ तो देखिए ये भी हो चुका है दूसरे साइट से अब हम इसे भी एक एक करके निकाल लेंगे तो देखें हमारा जबरदิसती सा नाश्टा बनकर रेडा है जोकि इफ दारी लिए बहुत हल्का फुर्पशु की है तो यह हमारी हैल्थ के लिए बहुत अच्छा है बहुत हल्का और लाइट सा नाश्टा है यह आप इसे जरूर ट्राय करें तो देखिए किता अच्छा यह अंदर से पख चुका है और अपन भी बहुत अच्छे से अंदर से पुरा पख चुका है वो भी फ्लापी सा है कैसी लगी रेसीपी कमेंट्स करके जरूर बता है रेसीपी पसंद आई हूं तो इसे लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए होके सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग अलाहाफीज